सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए।
Hello and welcome to loveneesh sir ki class. आज की ये शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की worksheet worksheet नंबर आठ, जो कि कक्षा छः के विद्यार्थियों के लिए ही है, यह ली गई है हिंदी विषय से, जिसमें हम समझेंगे पाठ नादान दोस्त भाग एक को। तो बच्चों, ये जो कहानी है, यह लिखी है मुंशी प्रेमचंद जी ने। मुंशी प्रेमचंद जी जो कि भारतीय साहित्य में एक जाना पहचाना नाम है। क्यों जाना पहचाना है? क्योंकि ये इतने साधारण शब्दों में ऐसी साधारण साधारण कहानियां लिखते हैं जिसको पढ़ के हमें ऐसा लगता है कि जैसे वो हमारे साथ ही हो रही है, जैसे वो हमारी ही कोई घटना है। तो ऐसे थे मुंशी प्रेमचंद। इनकी कहानियों में हमेशा पढ़ने में एक रस आता है, एक मज़ा आता है। तो आज हम उन्हीं की एक कहानी जो कि आपकी पाठ्यपुस्तक का एक पाठ भी है, नादान दोस्त, वो पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेरे साथ और समझने की कोशिश करते हैं। प्यारे बच्चों, आज से हम जो कहानी पढ़ने जा रहे हैं ना, वह आपकी पाठ्य पुस्तक वसंत में पाठ नंबर तीन है। कहानी का नाम है नादान दोस्त। यह कहानी श्री मुंशी प्रेमचंद जी ने लिखी है। जैसे आप हमेशा अपने दोस्तों की मदद करने के लिए तैयार रहते हैं ना, उसी प्रकार इस कहानी में केशव और श्यामा भी अपने दोस्त की मदद करना चाहते हैं। केशव और श्यामा के कौन से दोस्त हैं और उन्होंने किस प्रकार अपने दोस्तों की मदद करनी चाहिए, आओ कहानी पढ़कर जानें। केशव के घर कार्निस के ऊपर एक चिड़िया ने अंडे दिए थे। अभी ये कार्निस का मतलब तो हम समझेंगे, लेकिन कार्निस का मतलब होता है जैसे दीवार की मुंडेर, हम लोग तो मुंडेर बोलते हैं, कुछ लोग कंगनी भी कहते हैं। केशव और उसकी बहन श्यामा दोनों बड़े ध्यान से चिड़िया को वहां आते जाते देखा करते। सवेरे दोनों आंखें मलते कार्निस के सामने पहुंच जाते और चिड़ा और चिड़िया दोनों को वहां बैठा पाते। उनको देखने में दोनों बच्चों को ना मालूम क्या मजा मिलता, दूध और जलेबी की भी सुध ना रहती थी। दोनों के दिल में तरह तरह के सवाल उठते। अंडे कितने बड़े होंगे, किस रंग के होंगे, कितने होंगे, क्या खाते होंगे, उनमें से बच्चे किस तरह निकल आएंगे, बच्चों के पर कैसे निकलेंगे, घोंसला कैसा है।
लेकिन इन बातों का जवाब देने वाला कोई नहीं। ना अम्मा को घर के काम धंधों से फुर्सत थी, ना बाबूजी को पढ़ने लिखने से। दोनों बच्चे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे दिया करते थे। श्यामा कहती, क्यों भैया, बच्चे निकलकर फुर्र से उड़ जाएँगे? केशव विद्वानों जैसे गर्व से कहता, नहीं री पगली, पहले पर निकलेंगे, बगैर परों के बेचारे कैसे उड़ेंगे? श्यामा बच्चों श्यामा बच्चों को क्या खिलाएगी बेचारी? केशव इस पेचीदा सवाल का कुछ जवाब न दे सकता था। इस तरह तीन चार दिन गुजर गए। दोनों बच्चों की जिज्ञासा दिन दिन बढ़ती जाती थी। अंडों को देखने के लिए वे अधीर हो उठते थे। उन्होंने अनुमान लगाया कि अब ज़रूर बच्चे निकल आए होंगे। बच्चों के चारे का सवाल अब उनके सामने आ खड़ा हुआ। चिड़िया बेचारी इतना दाना कहाँ पाएगी कि सारे बच्चों का पेट भरे? गरीब बच्चे भूख के मारे चूं चूं करके मर जाएँगे। इस मुसीबत का अंदाज़ा करके दोनों घबरा उठे। दोनों ने फैसला किया कि कार्निस पर थोड़ा सा दाना रख दिया जाए। तो कैसा लगा आपको ये भाग? देखिए कितनी बढ़िया कहानी है, कितने आसान साधारण शब्दों में प्रेमचंद जी ने इस तरीके से लिखा कि जैसे ये हमें लगता है कि ये हमारी ही कहानी है। शायद हमारे घर में ही कोई चिड़िया का घोंसला है और उसने बच्चे दिए और हम भी ऐसे ही करते हैं जैसे वो बच्चे जो श्यामा और केशव थे वो कर रहे थे। तो चलिए अब इसमें जो येलो हाईलाइटेड शब्द आए हैं उनके हम मतलब जान लेते हैं। तो पहला शब्द है जिसे आपको अपनी कॉपी में भी लिखना है, शब्दार्थ, कार्निस, दीवार की कंगनी, या हम बोल देते हैं, मैंने बोला मुंडेर भी बोल देते हैं, विद्वान मतलब समझदार। फिर है एक पेचीदा सवाल आया था ना शब्द, पेचीदा का मतलब मुश्किल, जिज्ञासा यानी जानने की इच्छा, और अधीर यानी वो परेशान हो उठे। तो इन शब्दों को आप अर्थ समेत अपने नोटबुक में जरूर लिखेंगे। तो चलिए अब चर्चा करते हैं अपने प्रश्नोत्तर की। गद्यांश के आधार पर ही आपको निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देने हैं। तो पहला प्रश्न है कि अंडों के बारे में केशव और श्यामा के मन में किस तरह के सवाल उठते थे? तो आप बताइए, सोचिए, अंडों के बारे में क्या यह मेरा उत्तर सही है? देखिए जरा, अंडों के बारे में केशव और श्यामा के मन में यह सवाल उठते थे कि अंडे कैसे हैं, कितने बड़े हैं, किस रंग के हैं और उनमें से बच्चे कैसे निकलेंगे आदि प्रश्न उनके मन में उठते थे। तो दूसरा प्रश्न है कि केशव और श्यामा आपस में सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली क्यों दिया करते थे? तो इसका उत्तर ये हो सकता है कि उनके सवालों के जवाब देने के लिए अम्मा और बाबूजी के पास तो फुर्सत ही नहीं थी, इसलिए वे आपस में ही सवाल जवाब करके अपने दिल को तसल्ली दे दिया करते थे।
फिर तीसरा प्रश्न है कि केशव और श्यामा ने अंडों के बारे में क्या-क्या अनुमान लगाए। तो केशव और श्यामा ने यह अनुमान लगाया कि अंडों को तिनकों पर तकलीफ होती होगी तथा कार्निस पर उन्हें धूप भी तो लगती होगी। उन्होंने अनुमान लगाया कि चिड़िया सारे बच्चों का पेट अकेले नहीं भर पाएगी और बच्चे भूख से मर जाएंगे। फिर चौथा प्रश्न है कि यदि उस जगह आप और आपका मित्र होता या होती तो आप दोनों क्या अनुमान लगाते और क्या करते। तो ये मेरा सुझाव है कि यदि हम उस जगह होते तो यह अनुमान लगाते कि कहीं कोई जानवर तो अंडों तक नहीं पहुंच जाएगा, कार्निस तक कोई जानवर ना पहुंचे तो मैं इसका प्रयास करता, मैं चिड़ियों के लिए दाना कार्निस पर रखने के बदले नीचे ज़मीन पर बिखेर देता ताकि उन्हें कोई चोट ना लगे। फिर आखिरी प्रश्न पाठ प्रश्न नंबर पाँच है कि पाठ में गर्मी के दिनों की चर्चा है, अगर सर्दी या बरसात के दिन होते तो क्या-क्या होता, सोचकर लिखिए। तो ये सब मेरा अनुमान है, आपका अनुमान कुछ और हो सकता है, वो भी लिख सकते हैं। अगर सर्दी के दिन होते तो बच्चे अंडों को आ, तो बच्चे जो अंडे जो बच्चे अंडे थे उनको ठंड से बचाने की हम व्यवस्था करते। जो आ, अगर सर्दी के है ना तो बच्चे यही काम करते कि उनको अंडों को ठंड से बचाने की व्यवस्था करते। बरसात होती तो अम्मा भीग जाने के डर से के कारण बाहर जाने से रोकती। इसके अलावा सर्दी या बरसात होती तो चिड़िया घर की कार्निस पर बैठती ही नहीं, यदि बैठती भी तो अंडे ना देती, और अगर अंडे देती भी तो इस परिस्थिति में मैं उन अंडों को छूता नहीं, बस बच्चे निकलने का इंतज़ार करता। तो ये तो थी आज की worksheet, मज़ा आया। अगर मेरे इस तरह समझाने से आपको थोड़ा सा भी समझ में आया हो तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत ज़्यादा शेयर कीजिए। और हाँ, मेरे साथ इसी तरह से मज़े मज़े में बहुत आसानी से worksheet को समझते रहिए, लेकिन ध्यान और मन लगाकर ज़रूर ज़रूर पढ़ते रहिए। और अगर कोविड से बचना है तो दो गज अथवा छः फीट की शारीरिक दूरी का पालन ज़रूर ज़रूर करें। धन्यवाद।